नमस्कार दोस्तों, KnowUrCar में आपको स्वागत है। दोस्तों आज हम एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। दोस्तों आप देखे ही होंगे कि car की टायर्स के ऊपर बहुत सारे पैटर्न डिजाइन होता है। आप कभी कभी सोचे हैं क्या वो जो पैटर्न है वो क्यों है, क्यों ऐसा पैटर्न किया गया है, कोई दूसरा पैटर्न क्यों नहीं किया गया है? तो दोस्तों आज हम उसी टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं कि कौन सा पैटर्न की Tyre हम अपना गाड़ी में यूज करें, कौन सा पैटर्न नहीं करें, वो पैटर्न क्यों होता है, कैसे होता है, उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो दोस्तों सभी पैटर्न एक एक कंडीशन पे अच्छा ग्रिप देता है। तो आइए ये सब पैटर्न के बारे में बात करते हैं और इसका क्लासिफिकेशन बारे में बात करते हैं। ये सब पैटर्न ऐसे डिजाइन किया जाता है कि हर एक पैटर्न एक एक कंडीशन पे अच्छा परफॉर्मेंस देता है। जनरली ये सबको ट्रीड पैटर्न कहा जाता है दोस्तों। तो दोस्तों कितने टाइप के ट्रीड पैटर्न्स होते हैं? तो फर्स्ट जो ट्रीड पैटर्न होता है वो है सिमेट्रिक ट्रीड पैटर्न। सबसे ज़्यादा जो ट्रीड पैटर्न यूज होता है वो है सिमेट्रिक ट्रीड पैटर्न दोस्तों। तो इसका नाम के अनुसार इस Tyre के दोनों हाफ जो होते हैं वो आइडेंटिकल होते हैं। टायर्स के बीच में अगर हम डिवाइड कर दें तो दोनों हाफ आइडेंटिकल होते हैं। जनरली इसमें क्या होता है कि पैटर्न सब वेवी डिजाइन का होता है, वेवी का वेवी डिजाइन में होता है। ये सब टायर्स जनरली स्मॉल सिटी के जितने भी कार्स हैं उनमें यूज होते हैं, क्योंकि ये टायर्स थोड़ा सस्ती होती है दोस्तों। और इसमें क्या है कि फिटिंग में इसका कम एफर्ट लगता है और <clears throat> इसका एक डिमेरिट्स भी है। इस जो सिमेट्रिक ट्रीड पैटर्न जो होता है इसका एक डिमेरिट्स भी होता है। क्या है कि ये Tyre ऑफ रोड यूज के लिए अच्छा नहीं होता है। जैसे कि ऑफ रोड मीन्स आप मान के चलिए कि स्नो पे हो गया या वेट रोड पे हो गया, या मतलब अच्छे रोड को अगर छोड़ दें तो ये टायर्स अच्छी नहीं होती है। सेकेंडली जो आता है वो है एसिमेट्रिक ट्रीड पैटर्न। इसका नाम के अनुसार आप मतलब कि जान गए होंगे, वो सिमेट्रिक था, ये Asymmetric है, मतलब ये दोनों हाफ अलग-अलग होती है। जिसमें कि क्या होता है कि इनर साइड का एक हो गया और आउटर साइड का एक हो गया, जो दोनों हाफ हो गया उसका पैटर्न अलग-अलग होता है। ये डिजाइन आपको बहुत वेट एंड ड्राई कंडीशन के लिए डिजाइन किया जाता है। ये Tyre बेसिकली डिज़ाइन किया जाता है mid to high end range की car के लिए, जो कि बहुत वेट एंड ड्राई कंडीशन पे परफॉर्मेंस अच्छा देती है। ये Tyre थोड़ा कॉस्टली होता है in comparison to symmetric tyres. जो सेम पैटर्न वाला टायर्स से ये थोड़ा या आप बोल सकते हैं कॉस्टली होता है। ये टायर्स की दोनों हाफ अलग अलग होता है, इसलिए इसमें कि लिखा होता है कि कौन सी साइड इनसाइड में रहेगी और कौन सी आउटसाइड में रहेगी। ये टायर्स के ऊपर में लिखा होता है कि जो आपके वो अपने हिसाब से किए, मतलब वो इसको करते हैं कि जो पैटर्न को कि इनसाइड में कौन सी पैटर्न रहेगी तो अच्छा रहेगी, आउटसाइड में कौन सी रहेगी तो अच्छा रहेगी, इसके हिसाब से उसको फिटिंग किया जाता है दोस्तों। तो ये दोनों टाइप का पैटर्न आता है। तो इसका मेरिट डिमेरिट मैंने आपको बता दिया है। तो दोस्तों आप अपने हिसाब से इसमें से इन दोनों में से चूज कर सकते हैं कि कौन सी टायर्स अपनी car में यूज करें। तो दोस्तों यही था टायर्स के ऊपर में symmetric tyres और Asymmetric tyres के ऊपर में मेरा एक छोटा सा बात। तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल को और इस वीडियो को लाइक भी कीजिए। सब्सक्राइब करना बेसिकली मत भूलिए दोस्तों मेरे चैनल को, ताकि मैं ऐसे ही वीडियो आगे भी बनाता रहता हूँ। तो दोस्तों अगर आप सब्सक्राइब किए होंगे तो आपको इसका एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि चलिए भाई KnowUrCar से एक नई वीडियो आ गई। Okay friends, thank you, bye bye.